हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel crypto with Vishal. तो फ्रेंड्स, आज के बारे में अगर हम लोग बात करें तो करंटली अगर मैं फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की बात करूं तो ये चल रहा है एक्सट्रीम फियर पे 24 पे आ गया हुआ है। कल से अब तक हमारा यहाँ पे थोड़ा सा जो है डाउनफॉल में हमें दिख रहा है, मतलब फियर जो है वो फिलहाल के लिए यहाँ पे ज्यादा है इस इंडेक्स के अकॉर्डिंग। बीटीसी के बारे में अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो बीटीसी ने वही किया है जो पिछले काफी दिन से कर रहा है। एक अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एक चैनल जो है वो बन गया हुआ है। तो सबसे पहले आरएसआई इंडिकेटर को हम लोग बंद कर देते हैं, यहाँ पे चार्ट को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं जिससे कि थोड़ा सा अच्छे से चार्ट दिख जाएगा। चलिए जी, तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये एक जो लेवल है इसका जो सपोर्ट है एक तरीके से वो बार बार यहाँ पे है कंफर्म होता जा रहा है। यहाँ पे ये जो लेवल है जहां पे भी आपकी ये लाइन हाईलाइटेड आपको यहाँ पे दिख रही है, तो अप्रोक्सीमेटली 40,600 के बीच में इसको एक बार बार एरिया मिल रहा है, जहां से ये अच्छी बात ये हो रही है कि बाउंस बैक कर रहा है, उससे नीचे ये जाता हुआ हमें नहीं दिखाई दे रहा है। कल रात को मैंने टेलीग्राम पे भी एक पोस्ट डाला था जहां पे मैंने आप लोगों को यही चीज बोली थी कि जब तक सुबह उठे अच्छा है कि 40 के नीचे ना जाए, और वही हुआ कि जब मॉर्निंग में उठे तो एक बार ये 40 का जो लेवल था वो टच करके आया और फिर उसके बाद ऊपर गया। पर अच्छी बात यही है कि यहां से बाउंस बैक देखने को मिला और करंटली जब ये वीडियो हम बना रहे हैं तो हमारा जो बीटीसी है वो चल रहा है 42,200 की रेंज के बीच में। यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये जो चार्ट है, अगर मैं इसे थोड़ा और बड़ा भी करूं तो अगर आप देखेंगे तो ये जो लेवल है इसका, ये वाला लेवल यहां पे अगर हम लोग देखेंगे तो ये एक लेवल हुआ करता था जो इसका मेन, अगर ये हम लोग देखें तो ये जून की बात थी, ये इसका ये जो जो पॉइंट है जो अभी सपोर्ट है वो एक टाइम पे इसका रेजिस्टेंस लेवल होता था। पर उसके बाद यहाँ पे जुलाई के बाद, जुलाई और अगस्त के बीच में बीटीसी ने वो लेवल को तोड़ा और उसके बाद ऊपर जाने की कोशिश करी यहाँ से, जहां से जो है अगर ये सक्सेसफुली ऊपर जाता भी रहा। अगर हम यहाँ देखेंगे ये जो चैनल बनाया है, अगर आप इसके मिड में देखेंगे यहाँ पे तो फिर क्या हुआ, पहले ये इसका जो लेवल था वो रेजिस्टेंस लेवल बना, इसके बाद जब ये ऊपर गया तो फिर जो इसका मिड का लेवल था ये वाला इसका यहाँ पे सपोर्ट बना और उसके बाद ये फिर से यहां से जो है ब्रेक हुआ है और नीचे की तरफ जा रहा है। अब आने वाले टाइम में एक बार देखेंगे, एक वीडियो गाइस आज और भी आएगा, थोड़े टाइम बाद मैं उसको प्लान करता हूं। बीटीसी जो है, मेरा पर्सनली यहां से ओपिनियन है, जो मार्केट में न्यूज आ रही है कुछ, उस न्यूज की वजह से मुझे बीटीसी यहां से और नीचे गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। क्यों दिखाई दे रहा है वो सारी की सारी चीजें मैं वो एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे, उसमें हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। चलिए जी, तो न्यूज पे चलते हैं आज की। न्यूज से पहले फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने मुझे अभी तक टेलीग्राम के ऊपर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए, क्योंकि जो भी अपडेट्स आते हैं वो सबसे पहले हम लोग टेलीग्राम के ऊपर शेयर करते हैं। टेलीग्राम पे ज्वाइन करने के लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सर्च करके अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मुझे ढूंढ सकते हैं crypto with Vishal underscore official में। ध्यान रखेंगे हैंडल जो है वो crypto with Vishal underscore official है, यहाँ पे वन टू कुछ भी नहीं है, बस ये एग्जैक्ट नाम आपको देखना है, क्योंकि सेम इमेज के साथ और इससे जुलते मिलते जुलते नाम के साथ स्कैमर्स के चैनल बने हुए हैं, आप किसी भी गलत चैनल में मत हो जाइएगा।
न्यूज़ के बारे में फ्रेंड्स अगर हम लोग बात करें तो शायद आज का जो वीडियो है उसे क्रिप्टो न्यूज़ बोलने की जगह पे चाइना न्यूज़ बोलना सही रहेगा, क्योंकि बहुत सारी नेगेटिव न्यूज़ जो है वो चाइना की तरफ से निकल के आ रही है। पहली न्यूज़, चाइना की जो फायरवॉल है उसने जो क्रिप्टो वेबसाइट्स है जैसे कि Coingecko है, Coinmarketcap है, Tradingview है, इन सबको अपनी फायरवॉल से चाइना ने ब्लॉक कर दिया। इस बात का क्या मतलब है? इस बात का मतलब है कि चाइना में ये वेबसाइट अब कोई यूज नहीं कर सकता। अगर कोई यूज करने की कोशिश करेगा तो इस तरीके से उसे इंटरफेस दिख जाएगा, जहां पे अगर आपको टेक्निकल नॉलेज है तो यहां पे आपको टाइम आउट का जो एरर है वो यहां पे देखने को मिल जाता है। इसका मतलब ये वेबसाइट यहां पे जो चलनी है वो बंद हो गई हुई है। अगली अगर बात करें, अगेन चाइना की तरफ से न्यूज आ रही है। अब बात आ रही है अलीबाबा की। तो अलीबाबा के जो वेबसाइट है, अलीबाबा के प्लेटफॉर्म पे, वहां पे क्रिप्टो माइनिंग को जो मशीन्स को लेके जो सेल जो उन सेल करते थे अलीबाबा की वेबसाइट पे, वो भी यहां पे अब बंद कर दिया है। दूसरी नेगेटिव न्यूज है ये। यही सारी वो न्यूज है जिसकी वजह से क्रिप्टो के मार्केट पे फर्क पड़ रहा है। अब यहां पे एक इंपॉर्टेंट चीज ये आती है, अलीबाबा बहुत बड़ा नाम है, कोई छोटा मोटा नाम नहीं है कि एक आ, क्या बोल सकते हैं आपकी एक कोई छोटी सी कंपनी है उसको चाइना गवर्नमेंट ने बोला उन्होंने बंद कर दिया। बहुत बड़ी कंपनी है अलीबाबा, दुनिया की सबसे बड़ी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म में से आती है, चाहे पी टू बी की बात करें या फिर हम लोग कंज्यूमर बेस पे बात करें। अगली news again China, Ethereum mining का जो फोर्थ सबसे बड़ा लार्जेस्ट पोल था उसको भी चाइना क्रैकडाउन के चलते बंद किया जा रहा है। नीचे आएंगे थोड़ा सा, बीपूल बीपूल जो fourth largest e commerce mining pool है उसको भी बंद कर दिया गया है। सारी की सारी अगर आप देखेंगे नेगेटिव न्यूज है। सारी की सारी नेगेटिव न्यूज कहां से आ रही है? सारी नेगेटिव न्यूज आ रही है फिलहाल निकल के एक ही जगह से, और वो जगह का नाम है चाइना। इसके बाद एक अगली न्यूज है, पर यह थोड़ा पॉजिटिव न्यूज है। अगर आप इंडिया एशिया के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो भाई खराब न्यूज है, पर अगर आप क्रिप्टो के लिहाज से देखेंगे तो अच्छी न्यूज है। तो यूरोप जो है वो फाइनली अब लार्जेस्ट क्रिप्टो इकोनॉमी बन गया है यहाँ पे, over of one trillion transaction basis on Chainalysis ने एक यहाँ पे जो था स्टडी करी है उसके बेस पे यहाँ पे बताया। तो एशिया हुआ करता था एक टाइम पे, पर चाइना के जो ये लगे हैं रूल्स एंड रेगुलेशन, इसकी वजह से एशिया जो है वो बढ़ गया है और यहाँ पे जो अगला नंबर है वो आ गया हुआ है यूरोप का। इसके बाद अगली न्यूज अगली न्यूज एक्चुअली ये मेरे ट्विटर हैंडल पे है, तो मैं आपको पहले ट्विटर पे चल के लेके चलता हूँ मेरे। तो कल एक पोस्ट डाला था मैंने यहाँ पे, और पोस्ट ये था कि बेसिकली मैंने बोला था great news, 62% of institution start investing in crypto within a year. अब अब लगता है अच्छे दिन आने वाले हैं। तो मुझे लगा यार एक पोस्ट डाल के देखते हैं और देखते हैं कि क्या लोगों का ओपिनियन है। और अगर मैं बताऊं तो लोगों को काफी पॉजिटिव लगी ये न्यूज सुन के, और इसीलिए मैंने ये न्यूज डाली थी यहाँ पे कि एक बार मुझे देखना था कि आप लोगों का क्या ओपिनियन आता है यहाँ पे।
टेलीग्राम पे भी मैंने डाली, वहां भी मेरे से बात हुई और कई सारे लोगों से मेरी बात हुई, तो सब लोगों ने ये न्यूज़ को काफ़ी पॉजिटिव बताया। अब यही मेरा मानना है कि एक्चुअल में ये पॉजिटिव न्यूज़ नहीं है, ये नेगेटिव न्यूज़ है। इन्हीं सब चीज़ों का हम लोग बात करने वाले हैं, जो एक सेकंड वीडियो हमारा आएगा जहां पे मैंने आपको बताया कि मुझे क्यों लगता है क्रिप्टो का जो मार्केट है वो आने वाले टाइम में हमें और थोड़ा नीचे जाता हुआ दिख सकता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है उस न्यूज़ में, पर लोग एक्चुअल में समझ नहीं पाए। और यही होता है क्रिप्टो में कि हम लोग चीज को पूरा अंदर समझे बिना खाली हेडिंग के बेस पे डिसाइड करते हैं कि ये अच्छी न्यूज़ है कि खराब न्यूज़ है। यही हुआ कि जो कमेंट्स आए यहाँ पे वो भी सब बोल रहे हैं कि बहुत अच्छा न्यूज़ है, बहुत अच्छी बात है, पर ये जानबूझ के डाला गया था थोड़ा सा मिसगाइड करने के लिए कि आप लोगों का क्या ओपिनियन है। डिटेल पोस्टमार्टम इस न्यूज़ का हम लोग एक सेकंड वीडियो में आज करेंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स एक चीज़ और भी थी कि बहुत ही जल्दी मैं एक पोर्टफोलियो बनाने वाला हूं। इसके बारे में एक्चुअल में मैंने टेलीग्राम पे भी कल रात को पोस्ट डाला था। हाँ जी, तो मैंने बोला था कि नेक्स्ट मंथ से हम लोग एक पोर्टफोलियो का प्लान कर रहे हैं, क्या प्राइस रहेगा उसके लिए एक जल्दी मैं पोल करने वाला हूं और ये पोल टेलीग्राम पे के ऊपर होगा, तो अगर आप लोगों ने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। क्या बेसिकली मतलब है इसका वो मैं आपको खाली यहाँ पे बता दे रहा हूँ। तो हम लोग बेसिकली यहाँ पे करने वाले ये है कि एक कोई हम लोग ले लेंगे, कोई एक्सचेंज लेंगे और उस एक्सचेंज पे मैं आपको एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ रुपए डालूंगा वहां पे क्रिप्टो के, और एक हम लोग जो हमारा पोर्टफोलियो बनेगा उसको नेक्स्ट तीन महीने के लिए मॉनिटर करेंगे। मतलब अब से लेके जो दिसंबर एंड आएगा उसमें के बीच में हम लोग देखेंगे कि क्या हम लोग कॉइन ले रहे हैं और किस तरीके से जो उसकी ग्रोथ है हो रही है। पूरे का पूरा लाइव चलेगा, जैसे जैसे हमारा अपडेट आता रहेगा कॉइन्स के ऊपर, प्रॉफिट होगा नुकसान होगा, वो सारी सारी चीज़ें मैं आप लोगों को टेलीग्राम के ऊपर और यूट्यूब के ऊपर शेयर करता रहूँगा। पोल जल्दी आने वाला है कि कितने रुपए का करें हम, वो सारी की सारी चीज़ें के लिए टेलीग्राम चैनल को आप हमारे ज्वाइन कर लीजिएगा, जहाँ से सारे अपडेट आपको मिलते रहे। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो रिगार्डिंग Crypto न्यूज़। और अगर आप बोले Crypto न्यूज़ नहीं चाइना न्यूज़ इसको, क्योंकि सारी बातें यहाँ पे चाइना की हो रही है और नेगेटिव एटमॉस्फेयर है फिलहाल क्रिप्टो के फील्ड में, इसलिए मुझे भी आपको नेगेटिव न्यूज़ जो है वो बतानी पड़ रही है, पॉजिटिव न्यूज़ का फिलहाल कुछ होने वाला है नहीं। तो वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर करेगा। चैनल में अगर आप नए हैं, आगे भी मेरे वीडियोस देखना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.